हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंचे। आज की वीडियो में कुछ अपडेट्स की बात करेंगे। mishtann foods से रिलेटेड आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तेरह रुपये दो पैसे पे आज की क्लोजिंग हुई है। ओपनिंग गैप अप थी, लेकिन पूरा दिन स्टॉक ने करेक्शन के साथ में ऑलमोस्ट एक परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग दिखाई है, जहां प्रीवियस क्लोजिंग तेरह रुपये चौदह पैसे पे थी। पांच दिन की बात करें तो दो परसेंट के आसपास की तेजी रही है। क्वार्टर वन, अ, के साथ में उसके बाद क्वार्टर टू के नंबर्स कंपनी के अच्छे खासे ठीक ठाक देखने को मिले हैं। एक महीने की बात करें तो एक परसेंट के आसपास की तेजी रही है। छह महीने की बात करें तो सेवेंटी सेवन परसेंट, एक साल की बात करें तो चौवालीस प्रतिशत रिटर्न है। अब ये जो रेंज है, अगर आप इस रेंज को देखेंगे, ये एक रेंज है स्टॉक के लिए कंसोलिडेशन की। जब तक स्टॉक दस रुपए से लेके चौदह रुपए की रेंज में है तब तक स्टॉक कंसोलिडेट करता रहेगा, या तो इसको ब्रेकआउट दे या फिर यहाँ पे एक अपने सपोर्ट को ब्रेकआउट दे। तो कहीं ना कहीं ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दोनों ही चीज जब तक दस और चौदह रुपए की रेंज में स्टॉक रहेगा, हम यहाँ पे कुछ भी नहीं कह सकते हैं mishtann foods के, तब तक यहाँ से या तो एक ऊपरी स्तर पे या फिर एक नेगेटिव स्तर पे कहीं ना कहीं करेक्शन आ जाए। तो कंपनी हालांकि अच्छी है, एफएमसीजी सेक्टर में बिलोंग करती है कंपनी, लॉन्ग टर्म में अच्छा मुनाफा बनाकर भी दे सकती है। पैनी शेयर है, सात सौ अड़सठ प्रतिशत रिटर्न्स जो है ये स्टॉक अभी तक अपने मैक्सिमम रिटर्न्स में इन्वेस्टर्स को बनाकर दे भी चुका है। आज के दिन में अपडेट देखने को मिल रहा है आठ नवंबर दो हज़ार तेईस को, जो कि तीन तारीख को कंपनी की यहाँ पे देखिए revised file for resubmission of unaudited financial results for the quarter and half year ended September thirty twenty twenty three. तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ जो है यहाँ पे ईपीएस के अंदर देखने को मिली थी। Typographical error in basic and diluted EPS mentioned in statement of the consolidated unaudited financial results. तो आज के दिन में वो रिवाइज्ड करके जो है यहाँ पे अपलोड कर दिए गए हैं, क्योंकि जो ईपीएस के अंदर टाइपोग्राफिकल एरर दिया गया था, जो तीन तारीख को कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी जिसमें क्वार्टर टू के नंबर्स पेश किए थे, उसको जो है रिवाइज्ड करके अपलोड कर दिया गया है साइट पे। अगर आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेसिक एंड डायल्यूटेड ईपीएस जो है अब zero point zero zero three, जो कि क्वार्टर वन टू के अंदर बात करें लास्ट ईयर पॉइंट वन वन के आसपास का था। तो नंबर्स कहीं ना कहीं ठीक ठाक देखने को मिले हैं और उसके बाद से एक मोमेंटम जो है कहीं ना कहीं आने वाले समय में और अच्छा स्टॉक में बन सकता है। होल्डिंग्स को बरकरार रखें करंट लेवल्स पे, अगर आप होल्डिंग लेके लॉन्ग टर्म तक स्टॉक को होल्ड करते हैं। अगर यहाँ पे आप ईपीएस देखेंगे तो ये है बेसिक एंड डायल्यूटेड पॉइंट एट सेवन है, पॉइंट सिक्स नाइन है, और कब की है ये देख सकते हैं आप, प्रीसीडिंग थ्री मंथ्स, यानी कि ये है आपके क्वार्टर वन और ये है आपका क्वार्टर टू। तो ईपीएस को जो है यहाँ पे इंक्रीज हुआ, जो कि टाइपोग्राफिकल एरर की वजह से गलत अपलोड हो गया था।
आप लोग अगर बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का तीन से चार हज़ार तक का प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, साथ में स्टॉक से रिलेटेड अपडेट्स रेगुलर पाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसपे मैं डेली एक से दो डेमो कॉल देता हूं और इस एक से दो डेमो कॉल से आप प्रॉफिट प्लस लर्निंग दोनों ही कर सकते हैं और Telegram Channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।